आज मैं आपके साथ समर स्पेशल Mango Shake की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही हेल्दी वे में मैंने इसको बनाया है एंड जितना ये हेल्दी है उतना ही ज़्यादा Delicious भी है। जो लोग Weight loss diet लेते हैं वो भी इसको ब्रेकफास्ट में इंक्लूड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए एंड ईज़िली बहुत थोड़े से इंग्रेडिएंट में आप इसको बना के इंजॉय कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। देखते हैं रेसिपी को। इसके लिए मैंने ये आम लिया है, ये पका हुआ आम है। इसको अच्छे से पील करके पीसेस में कट कर लेंगे। एंड ये शहद है, आप चाहें तो इसकी जगह शुगर भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं इसको हेल्दी वे में बना रही हूँ तो मैं शहद ही ऐड करूँगी। थोड़े से ये ड्राई फ्रूट्स हैं, इसको मैंने कट कर लिया है गार्निशिंग के लिए। ये टोन मिल्क है, एक ग्लास मिल्क है, क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा ये सिनेमन पाउडर है, ये केसर गार्निशिंग के लिए लिया है। थोड़े से ये चिया सीड हैं, इसको भी बाद में ऐड करेंगे। थोड़े से ये ड्राई फ्रूट्स हैं जो Mango Shake बनाएंगे उस टाइम पे ऐड करेंगे। ये जो मैंगो था मैंने उसको पील करके इस तरीके से पीसेस में कट कर लिया है। एंड ये थोड़े से आइस क्यूब्स लिए हैं, इनको भी ऐड करेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को इस तरीके से ब्लेंडर में डाल लेंगे। ये मिल्क, जो ड्राई फ्रूट्स थे वो, सिनेमन पाउडर, जो शहद, उसको भी ऐड कर लेंगे एंड आइस क्यूब्स, सभी चीज़ों को इंक्लूड करके और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है एंड बहुत ही जल्दी बन जाता है ये। विद इन 5 मिनट में आप इसको बना के सर्व कर सकते हैं। बहुत Delicious एंड बहुत हेल्दी ऑप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए। इस तरीके से इसको गार्निश कर लेंगे जो ड्राई फ्रूट्स कट किए थे उनसे। देखिए बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तरीके से। एंड जो केसर के धागे थे टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। जो चिया सीड्स है वो भी इस तरीके से ऐड कर देंगे। एंड लीजिए विद इन 5 मिनट में आप इसको बना के किसी को भी सर्व कर सकते हैं अगर कोई आ जाता है तो। एंड आप भी इसको ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। So please do subscribe my channel. Thank you.